So what's going on guys, RG here. मैं आ गया हूं आप लोगों के लिए लेके एक और MOVIE REVIEW. गाइस आज हम करने वाले हैं REVIEW Dream Girl 2 का। इससे पहले कि मैं REVIEW शुरू करूं तो मैं कुछ हाईलाइट्स बताना चाहूंगा। पहली हाईलाइट, एक बहुत ही कमाल की कास्टिंग, यानी कि Ayushman Khurana, अन्नू कपूर, परेश रावल, राजपाल यादव, विजय राज, भाई सीमा पावा, भाई कमाल कमाल की कास्टिंग और combination of actors, Annu Kapoor, Ayushmann Khurrana, Paresh Rawal, Rajpal Yadav, Asrani sir, Seema Pahwa, भाई खतरनाक कॉम्बिनेशन ऑफ एक्टर्स। अगर आप यहां पे बात करो कि ये फिल्म एक्चुअली UA certified है, यानी कि आप पूरी फैमिली जाके बच्चों के साथ भी ये फिल्म देख सकते हो, लेकिन इसको मैं UG category में रखूंगा अपने REVIEW में, यानी कि अंडर गाइडेंस फॉर किड्स, ठीक है। ये UGF जो कैटेगरी है मैंने क्रिएट करी है, तो गाइज किसको समझ में आ गई हो ठीक है, लेकिन बच्चों को ये फिल्म अगर आप दिखाना चाहते हो तो पेरेंट्स अपनी गाइडेंस में दिखा सकते हैं। और एक और चीज़, यहाँ पे जो डायलॉग्स हैं, जो डबल मीनिंग बैंटर दिए गए हैं, वो डबल मीनिंग बैंटर बहुत ही स्मूथली दिए गए हैं, जिसके अंदर कुछ ऐसा बुरा नहीं लगता सुनने में, तो बड़ा ही अच्छे तरीके से कार्व की गई है राइटिंग के अंदर। comedy एक होती है सिचुएशनल comedy, एक होती है डायलॉग्स की comedy, एक होती है वर्बल comedy, एक होती है एक्सप्रेशनेबल comedy. अब यहाँ पे जो comedy है वो अलग तरह की है, वो comedy है फोकस्ड comedy. पूरे फोकस के साथ ये फिल्म बनाई गई है कि इसे हम पूरा comedy जॉनर में रखेंगे, उसी तरह से पूरे फोकस से आपको बैठ के ये फिल्म देखनी पड़ेगी, so that you don't miss out on comedy, because बहुत ही मिनिमलिस्टिक वे में, बहुत ही सीधी सीधी बातों में कॉमिक बातें की गई हैं और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में इस फिल्म को बनाया गया है, डायरेक्ट किया गया है। और अगर हम बात करें Ayushman Khurana की पर्टिकुलरली, यहाँ पे जो करेक्टर है वो ये है, जैसे कि हमने Dream Girl 1 में देखा था कि वो लड़की की आवाज़ में बात करता है, यहाँ पे भी वो लड़की की आवाज़ में बात करता है, पर यहाँ पे Dream Girl 2 है तो नेक्स्ट लेवल जाना ज़रूरी था, तो नेक्स्ट लेवल पहली बार गए हैं। और बहुत रेयरली मुझे सीक्वल्स अच्छे लगते हैं इंडियन सिनेमा में, ये मैं अच्छे वाली कैटेगरी में रखूँगा और रेयर कैटेगरी में भी रखूँगा। यहाँ पे एक लेवल अप करने के लिए इस बार लड़की बना दिया गया है Ayushman Khurana को, और वो क्यों बना दिया गया है आप जाके फिल्म देख लेना, आपको पता चल जाएगा, और रीज़न पे भी आपको बहुत मज़ा आने वाला है। अपने चैनल के ऊपर अपन कभी स्पॉइलर नहीं देते, सिर्फ REVIEW देते हैं, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो चैनल को। और मैं एक चीज़ आपको बड़ी क्लियरली बता देता हूँ, यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा मज़ेदार चीज़ क्या लगने वाली है वो है इसके dialogues, because dialogues are very well written, very well carved and very well been said. Actually जो बोले गए हैं डायलॉग वो बहुत अच्छी है, टाइमिंग बहुत कमाल की आपको देखने को मिलने वाली है। अन्नू कपूर के करेक्टर को आप कहीं ना कहीं अपने साथ लेकर आओगे, ये मेरी गारंटी है। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इस फिल्म का एडिट बहुत अच्छा है, कलर करेक्शन बहुत अच्छा है, सब मतलब पोस्ट प्रोडक्शन का काम बहुत ही बढ़िया किया गया है। अगर आप यहाँ पे मेरे से बात करो कि इस मूवी को एज एन एंटरटेनमेंट मैं क्या रेटिंग दूंगा, as an entertainment this movie could be rated at 3.5 to 4 stars, मतलब बीच में रहेगी कहीं ना, पूरी तरीके से 3.5 स्टार बनते हैं ना पूरे तरीके से 4 स्टार बनते हैं, तो 3.75 में मान के चल लो। लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे टेक्निकल आस्पेक्ट पे ये मूवी कैसी है, तो टेक्निकल आस्पेक्ट पे ये मूवी को मैं दूंगा 3.5 स्टार। तो एंटरटेनमेंट पे आप 4 लगा लो या टेक्निकल आस्पेक्ट पे 3.5 लगा लो, तो बीच में लाई करती है मूवी। एंड अगर ये मूवी गदर 2 ओ my God के एरा के बीच में ना गिरी होती या आगे पीछे होती या खाली टाइम में रिलीज़ होती तो 100% ऑक्यूपेंसी तक जा सकती थी, इतनी अच्छी मूवी है। और जैसे कि हमें पता है कि वर्ड ऑफ माउथ पे फिल्में आज की डेट में बहुत अच्छा नाम की जाती हैं, तो ये फिल्म के पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये जो एक होम रन चल रहा है इस टाइम पे गदर 2 का, उस पर कुछ ना कुछ इफेक्ट ये मूवी डाल सकती है। और ये मूवी बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से बनाई गई है, लोगों के देखने लायक बनाई गई है और मज़ेदार तरीके से बनाई गई है। इसके साथ साथ मस्ताने भी देख सकते हो जिनको थोड़ा सीरियस एलिमेंट मूवी देखने का मन है। Dream Girl 2 is one of the finest films I would say in the current times. Current times के अंदर one of the very good films जो हम मिस आउट नहीं करेंगे। आप बाहर आओगे, आपसे कोई पूछेगा कौन सी फिल्म देखें इस वीक को, तो आप क्लियरली बोलने वाले हो, यानी कि you can recommend it to other people also कि हाँ Dream Girl 2 जाकर देखो, डिसेंट मूवी, मज़ा आएगा मूवी देख के। Entertainment quotient very high, comedy quotient very high, casting superb, writing superb, execution superb, direction next level. मज़ा आएगा आपको फिल्म देख के। कुछ कुछ वर्ड्स हो सकता है यार, ये पता क्या है, यहाँ पे आके ना ये उस लेवल पे आ जाती है मूवी जहाँ पे देखने वाले के नज़रिए पे डिपेंड करता है कि आप उस जोक को किस तरीके से लेते हो। तो ये वही सिचुएशन है कि मैंने एक लाइन बोली, अरे बेवकूफ़, ये मतलब मैंने तो मजाक में बोली कि बेवकूफ़, सामने वाले ने ले लिया तूने मुझे बेवकूफ़ बोला, वो वाली चीज़ है। तो आप जब जाओगे आपको मज़ा आएगा मूवी देख के, something very good to watch actually. तो ऐसा नहीं लगेगा कि आपने पैसे वेस्ट किए हैं, मज़ा आने वाला है। थिएटर जाओ, फिल्म देखो, इंजॉय करो यार, पॉपकॉर्न खा लेना मेरी तरफ से, पैसे मैं नहीं दूंगा।